हलो बच्चा बाटी सी है मैं foundation exam के बारे में quick चीज़े बताता हूँ जो बहुत important है first of all आपका exam जो है completely MCQ based exam होता है जहाँ पर आपके in total 50 questions आ रहे होते हैं हर question यहाँ 2 marks का होता है total 100 marks का आपका paper हो गया यहाँ पर आपको 4 paper देखने को मिलेंगे हर paper के अंदर 2 subject देखने को मिलेंगे financial accounting, cost accounting एक हो गया दूसरा हो गया तुम्हारा maths और stats तीसरा हो गया law, communication and economics and management यहाँ पर कोई भी negative marking नहीं होती तो आपको सारे question अटेंट करके आने होते हैं majorly आपको question सारे देखने को मिलेंगे जो कि आपके study material से होते हैं या फिर bits question जो कि institute अपनी खुद की MC की book निकालती ही वहाँ से या फिर आपको कुछ extra questions जो मैं देता हूँ जो कि थोड़े high level के question होते हैं और exam में आते हैं वो questions कर लोगे तो that is sufficient क्योंकि यह के qualifying level का exam है इसको आपको सिफ clear करना है इस पर कोई rank वगेर आपको देखने को नहीं मिलेगी online based exam होता है तो आप घर से बैटके इसको online exam mode में attend कर सकते हो proctor mode में आप के तुरू देना होता है और ऐसी relevant information की चैनल को subscribe करना बिल्कुल में मत बूलना